ये भर्ती आपकी आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग की है, इकोनॉमिक्स एंड स्टेटिस्टिकल डिपार्टमेंट, जो कि आर्थिक समीक्षा जो तैयार करता है वो ये डिपार्टमेंट करता है। अगर इसकी बात करें तो पहले sangnak की जो भर्ती आयोजित करवाई गई थी वो भी इसी डिपार्टमेंट की थी। और sangnak वाला आपका बात करें तो sangnak वाले सभी अभ्यर्थी लगभग इसमें ही आपके क्या हैं, पात्र हैं। बात करें नॉन शेड्यूल एरिया की, इसमें 31 पोस्ट हैं और शेड्यूल एरिया की 12 इसमें पोस्ट है। कुल मिलाकर के आपकी ये जो भर्ती है वो 43 पोस्ट के लिए आपकी है वो जारी की है इसका विज्ञापन। और इसके लिए अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर आइए हम देखते हैं क्या है शैक्षणिक योग्यता। At least a second class master degree in maths, statistics, economics and commerce, यानी कि आपकी एमए जो है, एमए या एमएससी होनी चाहिए। किसमें? Commerce में है, इकोनॉमिक्स में है, ठीक है। एमकॉम अगर आपकी है तो आप कर सकते हैं, एमए इकोनॉमिक्स में है तो भी कर सकते हैं, और स्टेटिस्टिकल मैथ्स में अगर आपने की हुई है मास्टर डिग्री तो भी कर सकते हैं, लेकिन वो कम से कम क्या होनी चाहिए, आपकी सेकंड क्लास में होनी चाहिए, सेकंड डिवीजन के साथ में आप है मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए। आपकी मैथमेटिक्स में, Statistics में, इकोनॉमिक्स में या Commerce में अगर सेकंड क्लास के साथ में मास्टर डिग्री नहीं है, अगर आप थर्ड डिवीजन के साथ में आपकी मास्टर डिग्री है तो फिर आपको क्या करना है, डिप्लोमा अगर आपका होना चाहिए Statistics में, अगर थर्ड क्लास में भी मास्टर डिग्री है तो वो भी चलेगी अगर आपके पास में Statistics में डिप्लोमा है तो, ठीक है। अगर आप सेकंड क्लास या फर्स्ट डिवीजन में आप हैं तो, तो फिर ये केवल आपकी जो आपकी मास्टर डिग्री है यही काम आ जाएगी। इसके अलावा क्या कहा गया है, ओ लेवल और ओ और higher level certificate course conducted by department of electronics, यानी कि ये आपका सर्टिफिकेट आपके पास में है वो होना चाहिए। ओ लेवल का सर्टिफिकेट है, ओ लेवल का नहीं है तो कम से कम आपके पास में आरएससीआईटी का छः महीने वाला वीएमओयू का सर्टिफिकेट तो होगा ही, तो आरएससीआईटी का जो सर्टिफिकेट है वो भी आप है वो कर सकते हैं। तो पहली बात है सेकंड क्लास के साथ में मास्टर डिग्री किसमें, मैथ्स में, सांख्यिकी में, Commerce में या फिर आपकी इकोनॉमिक्स में, ठीक है। और इसी के साथ में आरएससीआईटी है तो सारे अभ्यर्थी है वो इसके लिए क्या है, पात्र हैं। रीट की वैकेंसी पात्रता के लिए तो जल्दी आ जाएगी आपकी, और मेंस एग्जाम है वो पात्रता के बाद में पता चलेगा कि कब क्या हो पाएगा। अब दूसरी बात है कि इसमें जो अपेयरिंग वाले हैं वो भी आवेदन बिल्कुल है वो कर सकेंगे। अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता अंतिम वर्ष की परीक्षा में शामिल हो चुका है या हो रहा है वाला व्यक्ति भी पात्र होगा, लेकिन प्रतियोगी परीक्षा से पूर्व शैक्षणिक अर्हता है वो पूरा है वो कर लेने का सबूत उनको है वो आरपीएससी को देना होगा। बयालीस सौ इसका ग्रेड पे है, बहुत ही अच्छा इसका वेतनमान है। एल इलेवन अठारह से चालीस वर्ष के आयु के अभ्यर्थी इसके लिए ऑनलाइन आवेदन है वो कर सकते हैं। आयु की गणना है वो एक जनवरी 2025 से है वो आयु की गणना है वो काउंट की जाएगी, ठीक है।
और आयु की गणना का आधार एक जनवरी 2022 रखा गया था। तत्पश्चात कोई विज्ञापन जारी नहीं हुआ तो अभ्यर्थी एक को अधिक आयु के होते हैं तो विधिक यानी कि इसमें भी आपकी ऊपरी आयु सीमा में दो साल की और छूट दी जाएगी, यानी कि अधिकतम बयालीस वर्ष के अभ्यर्थी है वो भी आवेदन है वो कर सकेंगे। क्योंकि ये भर्ती आपकी लगभग पहले 2022 में आपकी है वो निकली थी। चयन की प्रक्रिया क्या है तो आपका केवल एग्ज़ाम होगा, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर है वो इसमें रहने वाला है और इसमें भी आपका 40 परसेंटेज मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो आपको वो लाना होगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर है वो रहेगा। परीक्षा तिथि आप अगस्त सितंबर मान करके चलें, अगस्त 2025 है वो, एक साल आपको इस एग्ज़ाम के लिए है वो मिल जाएगा। 12 अगस्त से चौदह दस सितंबर के मध्य आप ऑनलाइन है वो आवेदन इसके लिए भी कर सकेंगे। तो ये इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी, इसका सिलेबस इत्यादि मैं अलग से वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा। और अच्छी तैयारी के लिए आप Om digital study learning application download कर सकते हैं। वहाँ पर आपको इसके टेस्ट सीरीज, इसके प्रीवियस पेपर्स, चाहे sangnak के हो, एएसओ के हो या एसओ के हो, वो सारे के सारे आपको प्रीवियस पेपर्स इत्यादि है वो कंप्लीट मिल जाएंगे। और इसका एक कंप्लीट जो कोर्स है वो भी आपको वो मिल जाएगा। तो thank you so much all of you, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए ऑफिसर लेवल की, अधिकारी लेवल की जो वैकेंसी जाती है उसमें पोस्ट इतनी ही आती है। आरएस की बात करें तो आरएस में मुख्य जो आपका आरएस है, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है, उसमें भी इतनी पोस्ट होती है और उसमें भी बहुत सारे अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं। तो उस डिपार्टमेंटों को अलग-अलग हम काउंट करने जाए तो बहुत ही लगभग 20 30 20 25 के आसपास में पोस्ट है वो रहती है। तो पोस्ट अधिकारी लेवल की बहुत ही कम ही आती है। एलडीसी जैसी आप लिपिक की ऐसी अगर पोस्ट की बात करें तो वो आपको हज़ारों की संख्या में वो मिल जाएगी। लेकिन अगर आप गंभीरता के साथ में, इसकी डेडिकेशन के साथ में तैयारी करते हैं तो निश्चित रूप से आप में से ही ये जो 43 पोस्ट है ये फुलफिल करने वाले कैंडिडेट्स भी आप में से ही हैं जो गंभीरता के साथ में तैयारी करते हैं और अपने लक्ष्य को एक अर्जुन की चिड़िया सी नज़र के साथ में, अर्जुन की आपके जिस प्रकार से चिड़िया पर प्रहार किया था अर्जुन ने एकाग्रचित्ता के साथ में, उसी प्रकार से आप अपने गोल को, लक्ष्य को निर्धारित करते हुए देखेंगे। आपके लिए केवल एक ही पोस्ट मायने रख, रखती है जो आपको प्राप्त करनी है, बाकी पोस्ट कितनी ही आए कितनी ही नहीं आए, तो इसमें से आप वाले अभ्यर्थी ही क्वालिफाई है वो होने वाले हैं और इसमें शामिल होने वाले हैं। तो अच्छी तरीके से तैयारी करें। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।